Good evening everyone, welcome to this forex analysis video. आज हम दो इंपॉर्टेंट बात करेंगे। पहला एनालिसिस निकालेंगे डॉलर इंडेक्स का, कुछ पेयर्स का, गोल्ड का, Crude Oil का लेवल्स निकालेंगे, तो टेक्निकल एनालिसिस सीखने में मदद मिलेगी, प्लस ट्रेड करने के लिए हेल्प भी मिल सकती है। दूसरा, India में आरबीआई ने एक लिस्ट निकाली है कुछ कंपनीज की, जिसमें से सारे बड़े नाम है, ऑक्टाएफएक्स, EXNESS और सारे बड़े नाम है जितने भी नाम थे, और बोला है कि इसमें ट्रेड मत करो सारे। तो वो क्या हमें करना चाहिए, इसका क्या मतलब है, क्या होता है सब करने से, सब सेकंड पार्ट में उस चीज को डिस्कस करेंगे। प्राइमरी एम इस वीडियो का एजुकेशन प्लस trading से मदद हो पाए है, तो पहले वो करते हैं, सेकंड हाफ में वीडियो के वो कर लेंगे अबाउट द आरबीआई लिस्ट। सबसे पहले आते हैं, सबसे पहले डॉलर इंडेक्स देखेंगे। अगर Forex वालों को देखना जरूरी है, उसको देख करके हमें काफी इंफॉर्मेशन मिलती है। लास्ट वीक जैसे बात किए थे, ब्रेकआउट किया था, पूरा पुल बैक ले गया अपने 38.2% लेवल पे, अब वहीं पे आके सपोर्ट लिया हुआ है। अगर इस फिबोनाची लेवल को तोड़ेगा तो अगला लेवल 107 और अगला लेवल जो डेफिनेटली प्राइस एक्शन लेवल भी है 61.8%, जिसे गोल्डन जोन भी मानते हैं। तो बस अपन यहाँ पे दो लाइन खींच लेते हैं तो अपन को मालूम चल जाएगा। पहली लाइन आ जाएगी हमारी इस जगह पे और दूसरी लाइन जाएगी इस जगह। तो डॉलर इंडेक्स को नजर में रखना है, ये लेवल्स को नजर में रखना है कि अगर 108 पॉइंट का ये लेवल ब्रेकआउट होता है तो फिर हमारा, तो फिर हमारा अगला लेवल बनेगा 107 और अगला बहुत स्ट्रॉन्ग लेवल बनेगा 106.9, जहां से मार्केट डेफिनेटली पुल बैक ले सकता है। हो सकता है फॉल कंटिन्यू हो जाए, ये फॉल कंटिन्यू हो जाए तो डॉलर के लिए डॉलर सारे पेयर्स नीचे जाएंगे, डॉलर के जिसमें भी सेकेंडरी पेयर होगा वो ऊपर जाएंगे, ठीक है। तो और अगर इसे ब्रेकआउट देना है, अगर मान लो यहीं से सपोर्ट ले लेता है तो 109.3 के ऊपर एक फिर नया हाई बनाने की कोशिश करेगा। तो इस सारे लेवल्स फिबोनाची को यूज करके बना लिए गए हैं। अब आगे बढ़ते हैं। पाउंड यूएसडी, ये एक ऐसा पेयर है जो क्या कर रहा है, जो काफी ज्यादा गिरने के बाद बॉटम पे एक inverted head and shoulder form कर चुका है। एक, एक शोल्डर हेड, एक शोल्डर ब्रेकआउट दे चुका है, ब्रेकआउट देके वापस से पुल बैक बना चुका है। तो अब ये हाई पॉइंट है, ये लो पॉइंट है, इस दोनों जोन के अंदर मार्केट फंस चुका है। जस्ट वन मिनट, ऑल राइट। तो अपन ने क्या किया, बॉटम पे मेरा ज्यादा जो, जो मेरे को लगता है मार्केट के प्राइस एक्शन ट्रस्ट करना चाहिए, वो रीसेंट प्राइस एक्शन है, वो एक बुलिश पैटर्न है मार्केट के बॉटम पे, मार्केट स्ट्रक्चर के बॉटम पे। तो आई एम एक्सपेक्टिंग अगर ये लेवल टूटता है 1.16 का तो we can see target of 1.76, जो कि एक इंपॉर्टेंट रीटेस्ट लेवल था 1.17, ऐसे 1.17 के आसपास। तो अच्छा, काफी, काफी अच्छा खासा टारगेट है। अगर इस जोन को थोड़ा सा नीचे भी कर दूं और इस जगह से इस जगह की बात करूं तो it is going to give you a target of around 115 pips, जो कि काफी अच्छा है मेरे हिसाब से। तो ऑब्वियसली बात है 100% मूव कैच नहीं कर पाएंगे, तो 70-80 पिप्स का टारगेट बनाएंगे और इस लेवल को यूज, इस लेवल को यूज करके इसके नीचे कहीं स्टॉप लॉस प्लेस करेंगे किसी कैंडल का लो देख करके। तो एक घंटे के टाइम फ्रेम पे है, तो ये क्विक ट्रेड है, फास्ट ट्रेड है। तो पाउंड यूएस डॉलर। अब आगे बढ़ते हैं pound, uh, Swiss franc. अब पाउंड स्विस फ्रैंक को बात करेंगे तो अच्छा मोमेंटम, पुल बैक। अब यहां से मार्केट फिर से एक नया हाई लगा सकता है, जो ये लेवल है, ठीक है। तो दिस, ये बड़े टाइम फ्रेम पे बात कर रहा हूं मैं। तो अपने गोल्डन जोन पे सपोर्ट लिया है, गोल्डन जोन लास्ट लेवल होता है, नहीं तो ट्रेंड चेंज मान लेते हैं। तो अब तक इसको, इस, इस वाले पार्ट को अगर मैं प्राइमरी ट्रेंड मानूं, इसको सेकेंडरी मानूं, मैंने इंपल्सिव वेव मानूं, इसे करेक्टिव वेव मानूं, तो फिर से इंपल्सिव वेव शुरू हो सकती है। पहला जो साइन होगा इंपल्सिव वेव के ब्रेकआउट होने का वो होगा 0.96 का ऊपर ब्रेकआउट आता है तो पहला टारगेट, दूसरा टारगेट, तीसरा टारगेट और न्यू हाई। और अगर ये लेवल टूट जाता है, यानी कि इंपॉर्टेंट प्राइस एक्शन लेवल भी प्लस गोल्डन जोन भी है, अगर 0.95588 के नीचे क्लोजिंग देते हैं 4 घंटे के टाइम फ्रेम पे या 1 घंटे पे आ जाओ, वहां पे भी आप सेट कर सकते हो। 1 घंटे पे भी परफेक्ट लेवल है। इवन 1 घंटे के टाइम फ्रेम पे भी अगर ये तोड़ता है इसको, तो फिर हमारा अगला टारगेट 0.94777 और रीसेंट हाई जहां से स्टार्ट कर रहे हैं, ये दो लेवल बनेंगे। तो trading के हिसाब से आपका जो टारगेट होना चाहिए इत-, उतने पिप्स का होना चाहिए कि आपका स्टॉप लॉस जस्टिफाइड हो। तो ये भी 70-80 पिप का है, स्टॉप लॉस हमारा आ सकता है 30 पिप्स का, 40 पिप्स का, वन इस टू टू बन सकता है यहाँ पे। और ऊपर के साइड भी आपको बहुत बड़ा जोन मिलेगा, तो बहुत अच्छा इंटरेस्टिंग पेयर है। देख लो फिबोनाची का जो जोन है, मैंने यहाँ से स्टार्ट किया, यहाँ पे खींचा है, मैंने फिबोनाची के ऊपर वीडियो भी बनाया है, देख लेना booming bulls फिबोनाची लिख करके। तो ये कैसे खींचा समझ में आ जाएगा। ये लेवल्स आपको मदद करते हैं बेटर जोन्स निकालने। यूरो यूएसडी ये सिर्फ और सिर्फ लॉन्ग के लिए है, ये सिर्फ लॉन्ग बाय लॉन्ग और शॉर्ट दोनों के लिए नहीं सिर्फ। तो क्या है, मार्केट यहाँ पे एक डाउन ट्रेंड में चल रहा है। आप बोलोगे यहाँ पे क्या हो गया, भले वो ऐसा हो गया, ये स्ट्रॉन्ग लाइन खराब, ये ट्रेंड लाइन खराब नहीं हुई, ये ट्रेंड लाइन अभी भी वैलिड है क्योंकि वापस जोन के अंदर आ गया। अभी उसी ट्रेंड लाइन से इसने रेड लाइन बनाई हुई है। अब अगर वापस से मोमेंटम आता है और ये ट्रेंड चेंज करता है, मतलब अगर यूरो ऊपर जाएगा यूएसडी नीचे जाएगा, और वैसा ही पॉसिबिलिटी वहां भी दिख रही थी, अगर ऐसा होता है तो फिर अपन यहाँ पे 1.01 से लॉन्ग जा सकते हैं यूरो यूएसडी के ऊपर। So this is a great trade, जो हमें अगला जो टारगेट है ना, अगला प्राइस एक्शन लेवल काफी बढ़िया जगह पे, यहां तक का टारगेट हमें मिल सकता है। तो we can try to trade. अगर ये 1.0 और नीचे जाता है तो बहुत चॉपी जोन है, दिख रहा है आपको कितनी सारी कैंडल का हाई लो है, तो यहाँ पे ना फंसना कोई मतलब का नहीं है। तो ये ट्रेड ना डाउन साइड लेने का मतलब नहीं है। अगर यूरो यूएसडी बुलिश मोमेंटम देता है, यूरो बुलिश मोमेंटम देता है वर्सेस यूएसडी, जो दिख नहीं रहा है वीक है, दोनों वीक दिख रहे हैं। और ये पुराना डेटा है, ये मंडे को रिफ्रेश करोगे पूरा चेंज हो जाएगा। देखा यहाँ पे 24 घंटा बोल रहा है, बट हर 5-6 घंटे में अपडेट करते हैं अपने आप को। ये वेबसाइट स्ट्रेंथ बताता है किस किस पेयर की है, बट ये प्रेजेंट टेंस की बताता है, बेसिकली पास्ट की बताता है, क्योंकि हमेशा 4-5-6 घंटे में रिफ्रेश होता है। तो सिर्फ बुलिश मोमेंटम के लिए हम इसे ट्रेड कर सकते हैं। अब न्यूजीलैंड वर्सेस जेपीवाई, ये इंटरेस्टिंग है, ये इंटरेस्टिंग इसलिए कि यहाँ पे ना बड़े टाइम फ्रेम पे दिख रहा है आपको एक बहुत ही अच्छा पैटर्न है, एकदम टॉप पे दिख रहा है आपको, ऐसा पूरा डिप करके V shape recovery, again double bottom, again V shape recovery, पूरा इस पैटर्न को inverted head and shoulder breakout, new zone unlocked. अब न्यू जोन अनलॉक्ड, अब चार घंटे के टाइम फ्रेम पे अनलॉक करने के बाद Forex में क्या होता है ना, usually market recent recent price देखते हैं, हमेशा रिटेस्ट करने आता है। अगर ये ब्रेकआउट करता है तो रिटेस्ट करके फिर वो ऊपर निकलने की कोशिश करता है। तो उसी चीज को लेके छोटा सा ट्रेड अगर मैं चाहूं तो इतने के अंदर अस्सी पिप का टारगेट बना सकता हूं अगर मेरा पुल बैक, तो मतलब ये सिर्फ सेल ट्रेड है। सेल ट्रेड है मतलब चार घंटे से एक घंटे पे आ गया, देखो तो हेड एंड शोल्डर जैसा पैटर्न बन रहा है। तो अगर मेरे को क्लोजिंग मिलती है eighty six point eight two four के नीचे, तुरंत शॉर्ट करूंगा, एटी सिक्स पॉइंट हंड्रेड का टारगेट बनाऊंगा। ये ब्रेक होता है तो फिर अपन इस टारगेट को ट्राई कर सकते हैं, बट एक टारगेट ले ली तो बहुत अच्छा है, क्विक ट्रेड है एनजीडी जेपीवाई। लास्ट पकड़ते यूरो जेपीवाई। अब बड़े टाइम फ्रेम में समझ में आएगा आपको, बेसिकली डेली टाइम फ्रेम पे मैं कहाँ पे हूं, मैं बहुत इंपॉर्टेंट लेवल पे हूं, ठीक है। वन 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 अगेन ईयर, एकदम नया वाला जो हाई बनाया था रिसेंट रिसेंट हाई, वहां पे हूं मैं। रिसेंट क्या, मेरे हिसाब से तो ऑल टाइम हाई है मेरे, ऑल टाइम हाई तो नहीं होगा बहुत ज्यादा, दस पंद्रह मतलब कितने, तो दो हज़ार आठ वाट पहुंचना पड़ेगा पिछले दो हज़ार आठ, दो हज़ार चौदह, बट रिसेंट टाइम का मैं ऑल टाइम हाई है कह सकता हूं कि this is all time high of recent times. तो अब ब्रेकआउट देने के बाद, तो अगर मैं यहाँ पे छोटे टाइम फ्रेम पे भी लेवल की लाइन खींचूंगा ना, तो ये बनेगी यहाँ पे। कुल मिलाकर के मेरा ट्रेड करना नहीं बनता जब तक कि स्पिनिंग टॉप है ये। इसे स्पिनिंग टॉप थोड़ा सा बड़ा, ज्यादा बड़ा बॉडी हो गया, फिर भी मैं स्पिनिंग टॉप बोल सकता हूँ। दोनों तरफ विक है और बीच में बॉडी है, looks like a spinning top. Spinning top top पे बनता है, लाल कलर का बेरिश पैटर्न होता है, लेकिन एक अटेंशन पैटर्न है, एक्शन कैंडल नहीं है। This is an attention candle. इसको शॉर्ट करना पॉसिबल है जब ये वन फोर टू पॉइंट के नीचे one four three point two six पे वन फोर टू पॉइंट के नीचे क्लोजिंग देगा, पहला जोन अनलॉक होता है ये वाला, ये हमारा पहला टारगेट बनेगा। अगर ये हर बार इस लेवल पे जाके गिरता है, वही लेवल खींचा मैंने, देखो देखो, फिर वहां आता है, फिर गिरता है, फिर और गिरता वापस। अगर ये ब्रेकआउट देना होगा तो ये हमारा इस लेवल को तोड़ेगा। किस लेवल को तोड़ेगा? ये हमारे सबसे पहले सबसे पहले हमारे इस लेवल को तोड़ेगा। दिख सकता, दिख रहा है आपको कौन से लेवल को? वन फोर्टी फोर पॉइंट सेवन। तो वन फोर्टी फोर पॉइंट सेवन के ऊपर डेली टाइम फ्रेम पे क्लोजिंग होती है तो ये तो यूरो जेपीवाई एक इंटरेस्टिंग ट्रेड है। नीचे साइड भी बढ़िया है, ऊपर साइड भी बढ़िया है, क्योंकि मार्केट यहाँ पे कैसा ब्रेकआउट दे रहा है, मार्केट यहाँ पे एक अच्छे से पुल बैक देके एक बुल फ्लैग बना करके तोड़ रहा है, तो ये भी पॉसिबल है। तो इंटरेस्टिंग है बहुत यूरो जेपीवाई, ठीक है। तो ज्यादा काफी सारे पेयर्स हो गए, इन सब में से अपने बेस्ट टू चूज कर लेना और उन्हीं को देखना और फिर दो को ट्रेड करना। अब देखो गोल्ड, गोल्ड मैं सारे बिगिनर्स को बोलूंगा और, और एक्सपीरियंस लोगों को तो पता ही होगा, गोल्ड ट्रेड करना बहुत आसान नहीं होता है, गोल्ड ट्रेड करना बहुत कठिन होता है। इनफैक्ट मैं खुद नहीं ट्रेड करना प्रेफर करता, गोल्ड प्रेफर क्या मैं करता ही नहीं हूँ, बहुत कम, एकदम बढ़िया डबल बॉटम और क्लियरली ब्रेकआउट तो, एकदम डबल टॉप और क्लियर नेकलाइन टूटा तो, मतलब गोल्ड ट्रेड करना है तो try only the best setups plus अगर गोल्ड ट्रेड करना है तो यहाँ पे money management is more important than technical setups. तो अगर आपका लॉस बहुत होता हुआ होगा गोल्ड में तो रीजन आपका गलती नहीं है इसमें। गोल्ड खुद एक इतना वॉलेटाइल इंस्ट्रूमेंट है कि यहाँ पे मनी मैनेजमेंट रूल का मतलब है। मनी मैनेजमेंट रूल का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है कि आप ट्रेड करने के पहले आपने अपने आप से बात कर रखी है कि अगर मेरा हजार डॉलर का अकाउंट है तो मैं इतना ही लॉट साइज यूज करूंगा, लेट्स से पॉइंट टू, पॉइंट वन, और पॉइंट टू के बाद मैं अगर मेरा स्टॉप लॉस हिट होता है, अगर मैं रिवर्स डायरेक्शन में ट्रेड लेता हूं तो एक बार ट्रेड, लेकिन दो स्टॉप लॉस अगर मेरा हो गया विद इन 24 आवर्स तो फिर मैं ट्रेड नहीं करूंगा। ये मनी मैनेजमेंट, ये मेरा मनी का मैनेजमेंट है कि अगर मैं दो ऐसे लेट होता है रिस्क मैनेजमेंट रूल के हिसाब से मैं ट्रेड बंद करूंगा। अगर मेरा ट्रेड इनिशिएट होता है, मेरा टारगेट लेवल हिट होता है तो मैं प्रॉफिट बुक करूंगा। सारी की सारी money management rule is more important. इसलिए मैं गोल्ड का दे रहा हूं, बिगिनर्स दूर रहें और तभी ट्रेड करें जब समझ में आता हो। तो गोल्ड एक क्रूशियल लेवल पे बैठा हुआ है, डबल बॉटम, पूरा हफ्ता बर्बाद कर बोर कर दिया लोगों को। अब बोर करने के बाद अब ये, अगर ये बुलिश मोमेंटम देगा कि बेरिश मोमेंटम देगा, ये बेरिश मोमेंटम देना होगा तो यहाँ पे एक बेयर फ्लैग जैसा आ, बना ही रहा है अपना अपना पैटर्न, ठीक है। अगर ये बुलिश बेरिश मोमेंटम देना होगा तो ये नया लो बनाएगा, और अगर इसे बुलिश मोमेंटम देना होगा तो क्या करेगा, ये नया हाई तोड़ेगा। तो अपन अब थोड़ा सा जूम इन करेंगे और लेवल्स डिसाइड कर लेंगे कहाँ पे कहाँ बाय, कहाँ पे कहाँ सेल। तो अगर सेल सेल मोमेंटम, देखो वैसे तो ऊपर की तरफ हाईज बना रहा है, लोज भी हाई बना रहा है, हो सकता है ब्रेकआउट ऊपर की तरफ दे दे। अगर ऊपर की तरफ ब्रेकआउट देना होगा तो सबसे पहले 1728 लेवल को टेक आउट करेगा, 1728 को टेक आउट करेगा तो हम यहाँ पे लॉन्ग प्लान कर सकते हैं अगले रेजिस्टेंस लेवल तक। 1741 आपका जैसे पहला 1740 पकड़ लेते हैं थोड़ा, 1740 और 1764, ये दो लेवल्स बनते हैं हमारे पास बाय करने के लिए, only after the breakout of 1728 level, वहां पे रेजिस्टेंस है क्योंकि वहां से मार्केट नीचे गिरा। अब बात करते हैं बाय जोन्स की, तो सेल ये बाय के लिए था। अब सेल की बात करते हैं तो 1705 एक ऐसा सपोर्ट है जहां पे आके मार्केट रुका, ऊपर फिर नया हाई बनाया, तो जब तक ये टेकआउट नहीं होगा हम ट्रेड ले नहीं सकते। बट अगर 1705 टेकआउट ब्रेकआउट हो, ब्रेकडाउन होगा तो अगला टारगेट 1693 हमारा जो रिसेंट है, तो ये जोन पे हम ट्रेड कर सकते हैं जिसपे हमारा मार्केट बीच में लगा हुआ है। तो और मनी मैनेजमेंट, स्टॉप लॉस का कैलकुलेट करके ट्रेड करना। यूएस ऑयल बहुत बड़ा मोमेंटम इसमें देखने मिला रिसेंटली, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट अपने डिमांड जोन पे चला गया था। ये लेवल्स आपको मैंने पिछले हफ्ते भी बना के दिए थे, एकदम इंपॉर्टेंट लेवल 81 के आसपास सपोर्ट लेके वापस आ चुका है। तो अब यहाँ पे एक जोन बना हुआ है, ठीक है, यहाँ पे एक जोन बना हुआ है ये वाला, इस जोन को मैं यहाँ पे बना देता हूँ 87, बहुत छोटा। अगर ये ऊपर की तरफ ब्रेकआउट देगा तो first target, second target, third target. इसे मैं छोटा टारगेट है इसलिए मान भी नहीं रहा हूं, मैं सीधे मान रहा हूं बुलिश मोमेंटम कंटिन्यू होगा, 92.5 तक हमारा टारगेट हिट होगा। तो अगर यहाँ पे मार्केट ब्रेकआउट देता है तो 92 और 96 हमारे ट्रेड के वो टारगेट होंगे। अगर ये क्रूशियल लेवल दिख रहा है आपको 86 पॉइंट एटी सिक्स राउंड फिगर का। इसके नीचे क्लोजिंग देता है तो अपन को 81 का टारगेट मिलेगा। तो this is for crude oil. ये रहा हमारा Forex एनालिसिस, जहां पे हमने बहुत सारी चीजें डिस्कस करी about trading, about crude oil, gold pairs, ठीक है। अब वापस आते हैं अपन अपने, लेट्स से अपन अब बात करते हैं, आरबीआई ने एक लिस्ट जारी की है, RBI ban list, RBI ban list on forex. अगर मैं क्लिक करता हूं तो तुरंत ऐसे अपन को मिल जाएगी। 34 कंपनीज को उन्होंने दिया। देखो देखो अल्प, अल्पा, अली, अल्पारी, N F X, Binomo, eToro, Exness, expert option, EO, forex dot com, ठीक है, F T M O, T M O, ठीक है, एफ एक्स सी एम, बड़े बड़े नाम है सारे, I Q option, Octa F X जिसका तो आईपीएल स्पॉन्सर किया इन्होंने, ओलिम्प ट्रेड, टीडी अमेरी ट्रेड एक बहुत लेजिटिमेटेड लीगल trading प्लेटफॉर्म है यूएस का, ठीक है, टीपी ग्लोबल एफएक्स, मतलब एक्सएम, एक्सएम डॉट कॉम, ये सारे के सारे जो है ना बड़े नाम है। अब बात क्या है, ये अब सब लोगों को लग रहा है अरे बाप रे कुछ नई न्यूज आ गई। देखो ये जो डिक्लेयर किया है ना 34 प्लेटफॉर्म को इलीगल, जिनको नहीं किया है वो भी इलीगल है। हम्म, मतलब आपको ऐसा लग रहा है क्या अच्छा जिसका नाम नहीं आया है मतलब वो लीगल है, नहीं, इन्होंने बोला लीगल सिर्फ 2-3 प्लेटफॉर्म है। क्या बोला, एनएसई, मेट्रोपॉलिटन स्टॉक एक्सचेंज, जो लेकिन जिनमें आपसे चार से चार पेयर ट्रेड कर सकते हो, जो यूएसडी आईएनआर के साथ जुड़े हुए हैं, लेकिन वो Forex टाइप का नहीं होता, वो 5 बजे बंद हो जाते हैं। तो ये कह रहे हैं कि लीगल सिर्फ एनएसई के थ्रू है, जो बिल्कुल सही बात है, ठीक है। अब ये क्यों है क्या है मुझे नहीं पता, बट अब मैं आपको एक बात बताता हूँ, ये जो trading प्लेटफॉर्म्स हैं ये इलीगल अभी डिक्लेयर नहीं किए गए, पहले से इलीगल है, ठीक है। अब अगर आपका क्या सीन है, अब आप अगर ट्रेड करते हो तो इसमें क्या होगा उस पर बात करते हैं। तो देखो यहाँ मैं आपको एक चीज समझाना चाहता हूँ, ठीक है, तो मैं यहाँ पे आपको एक चीज बताना चाहता हूँ। ओके, क्या होता है, ये है, ये है कोई इंडियन, इंडियन ट्रेडर, ठीक है, जो अपने बैंक अकाउंट से ट्रांजैक्शन करता है, ठीक है। ये अपने बैंक अकाउंट से ट्रांजैक्शन करके अगर किसी Forex कंपनी के अकाउंट में पैसे डिपॉजिट या विड्रॉ करता है तो this is totally illegal. Okay, तो देखो क्योंकि आप ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से ट्रेड करते हो तो ऑनलाइन, ऑनलाइन से कोई प्रॉब्लम नहीं होती, लेकिन अगर आप किसी Forex कंपनी के बैंक अकाउंट में मनी डिपॉजिट या विड्रॉ करते हो तो ये इलीगल है। जैसे anish singh thakur यानी मैंने, मैंने सीएमएस प्राइम नाम की कंपनी के बैंक अकाउंट में, जो कि एक Forex कंपनी है, डायरेक्टली अप उनके गेटवे पे अपने आईसीआईसीआई बैंक अकाउंट से ट्रांजैक्शन किया था 2021 में। जैसे ही मैंने डिपॉजिट करा, पैसा डिपॉजिट कर दिया, मेरे को फंड्स मिल गए, मैंने trading व्रेडिंग की और विड्रॉ तो मैंने यहीं कर लिया, लेकिन क्योंकि मैंने डिपॉजिट किया था एक Forex कंपनी और मैंने इंडियन बैंक अकाउंट से किया था, मेरा बैंक अकाउंट आईसीआईसीआई ने बंद कर दिया। अब मेरा अकाउंट खुल भी नहीं रहा आईसीआईसीआई में, पर्सनल अकाउंट कम। तो this is something which can happen with you. और हो सकता था वो मेरे को और भी कुछ सजा मिल सकती थी कि मैंने ऐसा क्यों किया। ओके, अब बात करते हैं आप लोगों की। आप लोग जब यहाँ पे पैसे डिपॉजिट कर रहे हो तो देखो मैं ना आपको सच्चाई बता रहा हूं, मैं, मेरा काम है यूट्यूबर हूं, ओपन पब्लिक प्लेटफॉर्म पे चीजें डाल रहा हूं, मैं तो सबको पता है, तो मेरा काम है जेन्युइनली पब्लिक को बताना। When you are depositing the money in Exness account और any company account, you are not putting the money in Exness account, neither you are withdrawing the money from Exness. मतलब ना आपको डिपॉजिट Exness में कर रहे हो ना विड्रॉ। Exness एक बहुत बड़ी कंपनी है, वर्ल्ड वाइड काम कर रही है, जहां जहां लीगल है, जहां नहीं वहां जुगाड़ करके काम कर रही है।
आप एक्चुअली डिपॉजिट करते हो किसी पी टू पी के, तो किसी पर्सन के अकाउंट में डिपॉजिट करते हो, उनकी कंपनी का बंदा होगा, और विड्रॉल जब आता है आपको तो भी किसी पर्सन से आता है। तो देखो गाइस क्या है ना, लीगली आपने अगर कोई Forex मतलब कोई इलीगल काम करा ही नहीं, कैसे? क्योंकि आपने गवर्नमेंट क्या, गवर्नमेंट का क्या है, गवर्नमेंट का पैन कार्ड है, गवर्नमेंट का आधार कार्ड है, गवर्नमेंट का बैंक, गवर्नमेंट का भी बैंक अकाउंट नहीं है, बट वो प्राइवेट कंपनी, बट उसको ऑथराइज आरबीआई करती है, तो सरकार का है बैंक अकाउंट। आप अगर इसके अकाउंट में पैसा डिपॉजिट कर दो ना, इलीगल कर दिया उसने आपको कर दिया, आपका बैंक अकाउंट भी बंद होगा, सजा भी हो सकती है। लेकिन अगर आप एक पर्सन के अकाउंट में पैसा डालते हो और वहां से डिपॉजिट आता है तो ऑन पेपर आपने कुछ गलत काम करा ही नहीं। अब अगर आरबीआई को कुछ करना है ना या गवर्नमेंट को कुछ करना, तो इन कंपनीज को रोकना चाहिए। बट अगर आपकी बात करें तो you have not done any till now, आपने एक भी Forex ट्रांजैक्शन करा नहीं है, करा होता तब तक आपका बैंक अकाउंट बंद हो जाता। तो this is the story guys. और मैंने खुद मतलब मैं तो खुद अभी पता है आपको, मैं थाईलैंड गया था कंपनी के इवेंट, मैंने बात भी करी कंपनी से, तो उन्होंने बताया ये तो शुरुआत से चलता आ रहा है, it's just like the same. जितने लोगों को लीगली ट्रांजैक्शंस करने हैं P to P method use करके they can still trade and still make money. And I wish जल्दी से जल्दी आरबीआई या तो हमारे एक्सचेंज को 24 घंटे ओपन कर दे और बाकी सारे पेयर भी ले आए तो हम Zerodha में ही ट्रेड कर लें, या तो फिर देखते हैं जैसा भी होगा। तो जितने लोगों को जाना था ना about the ban list, this the practical answer to all of you, ठीक है। मैं तो देखो Dubai में हूं, मैं तो किसी भी अकाउंट में ट्रेड कर सकता हूँ, सीएम से भी कर सकता हूँ, एक्सेस भी कर सकता हूँ, but you guys have very limited options. तो ठीक है, अपने जिम्मेदारी पे अपना दिमाग लगाओ, समझो जो मैंने बताया और अपने हिसाब से डिसीजन लो, ठीक है। चलो guys, thank you so much. I hope मैंने आपके कुछ चीजें क्लियर करें कि how this world is functioning and how you can trade forex as well, ठीक है। आने वाले मतलब आप किस किस पेयर्स में आप ट्रेड कर सकते हैं। मेरा वीडियो पाकिस्तान में भी लोग देखते हैं, बांग्लादेश में भी देखते हैं, यूएई में भी देखते हैं और India में भी देखते हैं, हर जगह देखते हैं। मेरा काम है आपको राइट टाइम पे राइट वॉच लिस्ट देना। ये मेरी वॉच लिस्ट मैंने आपको दी प्रॉपर डिटेल्स के साथ, ठीक है। अब how you make use of it depends on you. Also you can take Dow Jones as well in the Exness platform, ठीक है। चलो thank you so much guys, I wish you all the best and मिलते हैं आपको किसी अगले वीडियो में। Thank you so much.